नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। bihar के शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच में टकराव की स्थिति पैदा हो गई है और ये टकराव जो है थमने का नाम नहीं ले रही, विवाद बढ़ते ही जा रहा है। राजभवन जो अपने क्षेत्राधिकार की बात करता है तो वही शिक्षा विभाग उन उस पर आरोप लगाया जा रहा है कि वो बेवजह राजभवन के अधिकारों में अतिक्रमण कर रहा है। लेकिन आप देखिए कि अब जो है, जो न्यूट्रल संस्थाएं हैं वो भी राजभवन का नहीं सुन रही। आपको बता दें कि 28 फरवरी को जो बैठक शिक्षा विभाग के द्वारा बुलाई गई थी, जिसमें राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के वीसी, कुल सचिव और परीक्षा नियंत्रक को शामिल होना था, उसको लेकर राजभवन ने स्पष्ट कहा कि इस बैठक में शामिल होने की जरूरत नहीं है। और आपको हम बता दें कि इसके बाद जो है आ, शिक्षा विभाग ने कार्रवाई करना शुरू कर दिया। वीसी, परीक्षा नियंत्रक, कुल सचिव पर एफआईआर दर्ज होने लगे थाने में और विश्वविद्यालय के खातों को फ्रीज कर दिया गया। इसके बाद राजभवन के द्वारा एक कदम उठाया गया कि जो खाते फ्रीज किए गए थे उनको डिफ्रीज करने का आदेश जारी किया गया। और हमने कल ही चर्चा किया था कि क्या बैंक जो हैं वो किसका बात मानेंगे, शिक्षा विभाग का या राजभवन का। आपको बता दें कि बैंकों ने जो फैसला किया है वो शिक्षा विभाग के साथ जाने का फैसला किया है। अजीब स्थिति है, bihar में एक विभाग जो है वो राजभवन के आदेशों पर भारी पड़ते जा रहा है। ये सही व्यवस्था नहीं लग रही है, ये जो है ऐसा नहीं होता है। आपको हम पूरा खबर बताते हैं, जो खबर निकल के आ रही है उसके मुताबिक विश्वविद्यालयों के बैंक खातों पर लगी रोक नहीं हटी। कुलपतियों की गुहार मनुहार के बाद भी शाखा प्रबंधकों ने राशि निकासी से इनकार कर दिया। उन पर राजभवन का आदेश भी बेअसर रहा। रविवार को कुलपतियों की बैठक के बाद राजभवन के प्रधान सचिव रॉबर्ट चोंग्थू ने बैंक शाखा प्रबंधकों को पत्र लिखा, कहा था कि राज्यपाल ने शिक्षा विभाग की ओर से बैंक खातों के संचालन पर लगाई गई रोक हटा दी है। राज्यपाल के इस आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए कहा गया था। बैंकों के शाखा प्रबंधकों ने राजभवन के आदेश पर अपने अधिकारियों से परामर्श मांगा है। बैंक अधिकारियों ने अनौपचारिक बातचीत में बताया कि बैंक वाणिज्यिक संस्था है, इसमें खातों के संचालन और रोक से संबंधित नियम स्पष्ट हैं। खातों के संचालन से जुड़ी प्रक्रिया में राजभवन की कोई भूमिका नहीं है, इसलिए राजभवन के पत्र के आधार पर खातों के संचालन पर लगी रोक हटाने की संभावनाएं नहीं है।
आपको बता दें कि 28 फरवरी को परीक्षाओं की स्थिति की समीक्षा के लिए शिक्षा विभाग द्वारा आयोजित कार्यशाला में राजभवन की रोक के कारण विश्वविद्यालयों के कुलपति और कुल सचिव हिस्सा नहीं ले पाए थे। इस कारण शिक्षा विभाग ने कुलपतियों के वेतन और विश्वविद्यालयों के बैंक खातों के संचालन पर रोक लगा दी। आपको बता दें तो ये स्थिति पैदा हो गई है जिसमें आपको बताएं कि राजभवन के आदेश भी अब शिक्षा विभाग के आदेश के सामने मध्यम पड़ने लगे हैं, यानी कि उस पर कोई सुनवाई नहीं हो रहा। ये अजब विकट सी स्थिति पैदा हो गई है। और बता दें आपको हम कि bihar में विश्वविद्यालयों का कार्य संचालन राजभवन के हाथों में होता है और ऐसे में राजभवन के द्वारा 28 फरवरी को साफ-साफ कहा गया कि उस बैठक में जाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद देखिए कि शिक्षा विभाग प्राथमिकी दर्ज करवाने लगा। का सरकारी कार्य में बाधा डालने को लेकर आपको बता दें कि बीएन मंडल जो विश्वविद्यालय हैं उनके कुलपति, कुलसचिव, परीक्षा नियंत्रक और 4-5 विश्वविद्यालयों के वीसी, कुलसचिव और परीक्षा नियंत्रकों के खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने को लेकर एफआईआर कराया जा रहा है। वही बताएं, एफआईआर के साथ-साथ बैंक के खातों पर, पर निकासी पर रोक लगा दी गई है और राज्यपाल के आदेश के बावजूद भी बैंक मैनेजर जो हैं वो शिक्षा विभाग की तरफ ज़्यादा अग्रसर हैं और उनका यही कहना है कि हम जो है इस पर लगी रोक नहीं हटा सकते हैं। तो अजीब स्थिति पैदा हो गई है कि आज राजभवन, जिस पर जिम्मेदारी होता है, संविधान में वर्णित है कि राज्य की समस्त कार्यपालिका विधायी जो कार्य हैं वो राज्यपाल के नाम, उनकी अनुमति, उनके आदेश से होंगे, लेकिन एक शिक्षा विभाग जो है वो आज राजभवन का नाकोदम करवा के रखे हुए है। कोई डर नहीं है, कोई कार्रवाई करने से हिचक नहीं है और लगातार शिक्षा विभाग के द्वारा जो है वो एक तरह से कहें राजभवन का अपमान पे अपमान किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात, सरकार चुप बैठी है। सरकार के द्वारा इसमें कोई भी बीच बचाव नहीं किया जा रहा। सरकार के द्वारा जो है वो दोनों संस्थाओं को विश्वास में नहीं लिया जा रहा। तो अजीब स्थिति पैदा हो गई है कि राज्यपाल का कहा जाए अगर जिस तरह से 5 सितंबर 2023 को वह bihar के वर्तमान राज्यपाल विश्वनाथ आर्लेकर जी के द्वारा ये कहा गया कि हमारे अधिकारों में अतिक्रमण किया जा रहा है और ये कैसे कोई हिम्मत कर सकता है राज्य का सचिव राज्यपाल के राजभवन के कार्य क्षेत्र में अतिक्रमण करने का।
और बता दें आपको हम कि kk pathak जी पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। आज भी देखा जाए तो वो अपनी स्वेच्छा से जा रहे हैं सेंट्रल डेपुटेशन पर। तो kk pathak जो हैं उनसे सभी लोग त्रस्त होने की बातें आ रही थी। कई एमएलसी ने भी मुख्यमंत्री जी को कहा, विधानसभा में कई दिनों तक चर्चा हुई। खुद मुख्यमंत्री की बातों को लेकर जो है स्कूलों में शिक्षक कब पहुंचे, इसको लेकर भी शिक्षा विभाग ने पत्र जारी नहीं किया, जबकि विधानसभा में मुख्यमंत्री जी के साफ द्वारा साफ-साफ विद्यालयों में शिक्षकों के आने और जाने के समय को लेकर विवरण दिया गया, बावजूद इसके उसका पालन नहीं किया गया। तो क्या ये प्रश्न सबसे बड़ा उठता है कि शिक्षा विभाग जो है bihar का सबसे बड़ा संस्था है, क्या उसके ऊपर न मुख्यमंत्री हैं न bihar के राज्यपाल हैं? क्योंकि अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री और राज्यपाल दोनों के आदेशों का कोई भी परवाह शिक्षा विभाग पर पड़ते हुए नहीं दिख रहा। और शिक्षा विभाग जो है वो एक स्वायत्त संस्था की तरह ऐसा लग रहा है कि ना उस पर विधायिका का लगाम है और ना ही कार्यपालिका का लगाम है। वो अपने कार्यों को बेपरवाह करते जा रही है, जो भी फैसले लेने हैं लेते जा रही है और पूरा स्टेट जो है वो मूक दर्शक बना हुआ है। देखिए ये टकराव कहाँ तक जाती है और अंत में किसे सरेंडर करना पड़ता है। अभी देखा जाए तो शिक्षा विभाग का ही पलड़ा भारी है और bihar के राज्यपाल का पलड़ा शिक्षा विभाग के सामने हल्का दिखाई दे रहा है। अफसोसजनक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।